हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप लोग देख रहे हैं Forever_for_students। तो आज से हम लोग एक न्यू सीरीज का स्टार्ट करेंगे जिसमें बिहार के जितने भी Government engineering Colleges हैं सबका रिव्यू हम लोग देखेंगे। देखेंगे कि इस कॉलेज में कैसे एडमिशन कराना है, कैंपस फैसिलिटीज़ क्या क्या है, कितना सीट प्रेजेंट है सारे ब्रांचेज में, फीस स्ट्रक्चर क्या है, प्लेसमेंट होते हैं कि नहीं होते, सारा चीज़ एक एक करके हम लोग सारे कॉलेजेस के बारे में कवर करेंगे, ठीक है। तो आज हम लोग रिव्यू स्टार्ट करने वाले हैं Government engineering College Arwal से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर कॉलेज का ओवरव्यू का बात करें तो इंस्टीट्यूट नेम यानी कि कॉलेज का नाम क्या है, तो कॉलेज का नाम है Government engineering College Arwal, ठीक है। कॉलेज का नाम क्या है, government engineering college Arwal, also known है G.E.C_Arwal. इसे G.E.C_Arwal के नाम से भी जाना जाता है। G.E.C_Arwal government engineering college Arwal का शॉर्ट फॉर्म हो गया, ठीक है। और इंस्टीट्यूट टाइप का बात करें कि ये कॉलेज प्राइवेट है या फिर गवर्नमेंट है, तो जो हमारे G.E.C_Arwal है वो फुल्ली गवर्नमेंट कॉलेज है, ठीक है, प्रॉपर तरीके से। और इस्टेब्लिश्ड का बात करें कि इसका स्थापना कब हुआ था, तो ये कॉलेज काफ़ी न्यू कॉलेज है बाकी सब कॉलेज के मुकाबला में। इसका स्थापना 2019 में हुआ था। इसके अभी फर्स्ट बैच पास आउट होने वाले हैं, कुछ महीनों में पास आउट हो जाएंगे। अगर लोकेशन का बात करें तो ये अरवल डिस्ट्रिक्ट में प्रेजेंट है और बिहार स्टेट के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। अगर रैंकिंग का बात करें तो ये बिहार में टोटल अभी 38 इंजीनियरिंग कॉलेज है, ठीक है, यानी कि सारे डिस्ट्रिक्ट में बन चुके हैं। तो ये टोटल 38 में से टॉप 10 में लाई करता है इसका रैंकिंग, ठीक है। Government engineering College Arwal Bihar के जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं उनमें टॉप 10 में इसका नाम आता है रैंकिंग में, ठीक है। अगर बात करें how to reach, यानी कि कॉलेज में आप कैसे पहुंच सकते हैं, तो ये आपका कॉलेज का प्रॉपर लोकेशन है Arwal Aurangabad road, Mehendiya market, Shivpur Pahleja block, Kaler, ठीक है। ये कॉलेज का प्रॉपर लोकेशन है जिसके थ्रू आप कॉलेज में आ सकते हैं। अगर बाय एयर यानी कि प्लेन से आने का बात करें तो कोई फैसिलिटी नहीं है, आपको बाय एयर नहीं आ, आ सकते हैं यहाँ पर। अगर बाय ट्रेन का बात करें तो नो फैसिलिटी, बाय ट्रेन भी आप यहाँ नहीं आ सकते हैं। अगर बाई बस बात करें तो 86 किलोमीटर अवे फ्रॉम पटना, ये पटना से 86 किलोमीटर दूर है। अगर आप बाई बस आते हैं पटना के थ्रू तो आपको अप्रॉक्स 2 से 2.5 घंटा लगता है कॉलेज तक पहुंचने में, ठीक है।
अगर इसका कैंपस फैसिलिटीज़ का बात करें तो इसका कैंपस साइज़ सात एकड़ का ही है, जो कि जितने भी बिहार के बाकी इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं उनके हिसाब से थोड़ा कम है, क्योंकि इस कॉलेज का जो ज़मीन था गांव वालों के द्वारा कुछ कब्जा कर लिया गया। हालांकि अभी बात चल रहा है कि कॉलेज को और बड़ा किया जाएगा, तो हो सकता है कि ये भी कॉलेज बड़ा हो जाए, ठीक है। अगर बात करें लाइब्रेरी का तो कॉलेज में लाइब्रेरी प्रेजेंट है और बहुत ही अच्छे बुक्स वगैरह के साथ प्रेजेंट है। ये आप जो अभी पिक्स देख रहे हैं ये इसी कॉलेज के लाइब्रेरी का पिक है, ठीक है। अगर कैंटीन का बात करें तो यहाँ पर मॉडरेट साइज़ का कैंटीन है। हाँ, कैंटीन ज़्यादा बड़ा नहीं है, बट ये है कि आप यहाँ पर आकर के खाना वगैरह खा सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। हाइजीन है प्रॉपर कैंटीन में, ठीक है। अगर बॉयज़ हॉस्टल का बात करें तो एक बॉयज़ हॉस्टल है जिसमें 300 बच्चे का कैपेसिटी है, 300 बच्चे रह सकते हैं, 146 रूम है रहने के लिए बच्चों को, ठीक है। अगर गर्ल्स हॉस्टल का बात करें तो एक गर्ल्स हॉस्टल है जिसमें 50 रूम है, जहाँ पर पचास रूम कैपेसिटी है बच्चों को रहने के लिए, ठीक है। यहाँ मॉडरेट साइज़ का एक क्रिकेट बाउंड्री भी है, क्रिकेट ग्राउंड ज़्यादा बड़ा नहीं है, छोटा ही है, बट हाँ ऐसा है कि आप वहाँ पर क्रिकेट खेल सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कॉलेज का जो ज़मीन है टोटल बहुत ज़्यादा कम है बाकी कॉलेजेस के मुकाबले, सात एकड़ ही है, तो उसके हिसाब से छोटा ही क्रिकेट बाउंड्री है, ठीक है। यहाँ पर बैडमिंटन कोर्ट भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बैडमिंटन कोर्ट का पिक, वॉलीबॉल कोर्ट भी है यहाँ पर, ऑडिटोरियम भी है, ऑडिटोरियम है, ऑडिटोरियम में सारे एक्स्ट्रा जो भी एक्टिविटीज़ होती है होते हैं। और संडे टू संडे यहाँ पर एक और रूल है, नियम है जो कि बहुत ही सही है, संडे टू संडे यहाँ पर मूवी चलता है ऑडिटोरियम में, प्रॉपर मूवी हॉल का फीलिंग आता है वहाँ पर। अगर मेडिकल रूम का बात करें तो यहाँ पर मेडिकल रूम भी प्रेजेंट है। अगर अचानक से किसी बच्चे को कुछ हो जाता है तो उनको एट अ सर्टेन अगर कुछ किसी भी मेडिसिन या फिर बैंडेज वगैरह का ज़रूरत है तो वो मिल सकता है, ठीक है। आगे देखें तो labs of all required branches, यानी कि जितने भी रिक्वायर्ड ब्रांचेस है, जैसे कि केमिस्ट्री लैब हमारा हो गया, पीपीएस लैब हमारा हो गया, फिजिक्स लैब, जितने भी लैब्स हैं सारे मौजूद हैं, सब में लगभग लगभग सारे मशीन भी इंस्टॉल्ड ही हैं, ठीक है। तो यहाँ पर सारे चीज़ आपको कैंपस के अंदर जो भी एक कॉलेज के अंदर होना चाहिए वो सारा चीज़ आपको मिलेगा, ठीक है। अगर मोड ऑफ एडमिशन का बात करें तो यहाँ पर दो एग्ज़ाम के थ्रू आप एडमिशन कर सकते हैं, या तो जेईई मेन के थ्रू या फिर बीसीईसी के थ्रू। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाला बात यह है कि यहाँ पर फर्स्ट प्रेफरेंस जेईई मेन को ही जाता है। सबसे पहले जेईई मेन का एग्ज़ाम होता है, फिर उसके अनुसार आपका परसेंटाइल बनता है, फिर परसेंटाइल के अनुसार यूजीएससी अपना रैंक निकालते हैं और उसी रैंक के बेसिस पर आपका बिहार के जितने भी इंजीनियरिंग कॉलेज है सब में एडमिशन होता है, ठीक है। और उसके बाद जब जेईई मेन से सीट बच जाते हैं तब बीसीईसी के थ्रू एडमिशन होता है, यानी कि बीसीईसी के थ्रू अभी टेम्परली चल रहा है। जब जेईई मेन से सारे बच्चे एडमिशन लेना स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि सभी बच्चे जेईई मेन के बारे में उतना नहीं जानते, बहुत कम बच्चे उसका फॉर्म भरते हैं, तो सीट बच ही जाता है, तो फिर बीसीईसी को फिर से एग्ज़ाम कंडक्ट कराना पड़ जाता है। आगे चल करके ऐसा होगा कि बच्चे जब जेईई मेन के थ्रू ही एडमिशन लेंगे और सीट सारे भर जाएंगे तो फिर बीसीईसी को ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं दिया जाएगा, बीसीईसी एग्ज़ाम हो सकता है कि हो भी ना, ठीक है। तो जेईई मेन यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और एक और बात है कि जेईई मेन के द्वारा अगर आप एडमिशन लेते हैं तो आपको आसानी पड़ जाता है, क्योंकि क्या करता है कि सबसे पहले जेईई मेन से ही एडमिशन लेता है, वहाँ से फिर सीट बच जाता है, तब बीसीईसी के थ्रू ये जाता है, ठीक है। तो ये आपका मोड ऑफ एडमिशन का हो गया।
अगर कोर्सेज़ का बात करें कि कॉलेज कौन से कौन से कोर्सेज़ को प्रोवाइड कराता है, तो ये सिर्फ बीटेक कोर्स को प्रोवाइड कराता है, जिसमें आप इन सारे ब्रांच में इंजीनियरिंग कर सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला branch computer science affiliated with data science, ये ब्रांच लास्ट ईयर ही ऐड हुआ था इस कॉलेज में, computer science affiliated with data science, ठीक है। एक यहाँ पर एक और ब्रांच है जो कि मेन कंप्यूटर साइंस है, जो कि अभी ऐड नहीं हुआ है, लेकिन नेक्स्ट ईयर से यानी कि इस बार से ऐड हो जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग भी है यहाँ पर, सिविल इंजीनियरिंग भी है, मैकेनिकल भी है और रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन भी है। जो रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन है वो भी इस बार से ही ऐड होने वाला है, ठीक है। तो ये यहाँ पर कोर्सेज का बात हो गया, कौन से कोर्स को प्रोवाइड कराता है, तो बीटेक कोर्स और ये सब ब्रांच में आपका होता है, ठीक है। अगर सीट मैट्रिक्स का बात करें कि कौन से ब्रांच में कितना सीट यहाँ पर प्रेजेंट है, तो अगर C S C with data science का बात करें तो वहाँ पर रेगुलर के लिए सिक्सटी सीट प्रेजेंट है और एली के लिए टेन सीट। अब रेगुलर क्या होता है, एली क्या होता है, आपको नहीं पता है तो हम बता देते हैं। रेगुलर यानी कि जो प्रॉपर फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं जेईई मेन या फिर बीसीसी के थ्रू, ठीक है। एली उनके लिए होता है, एली का मतलब होता है लेटरल एंट्री, जो कि सेकेंड ईयर में डायरेक्ट एडमिशन होता है। जो डिप्लोमा वगैरह कर चुके होते हैं उनके लिए एली में डायरेक्ट सेकेंड ईयर से एडमिशन हो जाता है, ठीक है। तो ये आपका एली का हो गया। तो अगर सीएससी का बात करें तो सीएससी में आपको सिक्सटी सीट रेगुलर के लिए और टेन सीट एली के लिए, ठीक है। और जो मेन सीएससी है जो कि इस बार आने वाला है उसमें भी सिक्सटी सीट आपका रेगुलर के लिए और टेन सीट एली के लिए। अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का बात करें तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में काफ़ी ज़्यादा सीट है, एक सौ बीस सीट रेगुलर के लिए है और बीस सीट एली के लिए है, ठीक है। और सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो सिविल इंजीनियरिंग में भी साठ सीट रेगुलर के लिए है और दस सीट एली के लिए है। मैकेनिकल में भी रेगुलर के लिए तीस सीट है और एली के लिए पाँच सीट है। मैकेनिकल में साठ सीट हुआ करता था, लेकिन इस बार से उसको कम कर दिया गया है क्योंकि मैकेनिकल को बच्चे बहुत कम प्रेफरेंस देते हैं। मैकेनिकल के सीट को कम करके यहाँ पर रोबोटिक्स और ऑटोमेशन को जोड़ दिया गया है, ठीक है। रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन ये सिर्फ आपको बिहार इंजीनियरिंग में सिर्फ Government engineering College Arwal में ही मिलेगा, ठीक है। और इसका भी सीट मैट्रिक्स का बात करें तो तीस सीट आपका रेगुलर के लिए है और पाँच सीट एली के लिए, ठीक है। तो ये इस कॉलेज का सीट मैट्रिक्स हो गया। अगर इस कॉलेज में कट ऑफ का बात करें कि आपको कितना परसेंटाइल आना पड़ेगा जेईई मेन में कि आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा और कौन से ब्रांच में होगा, तो उसका अगर बात करें तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं जो कि बहुत ही डिमांड में आजकल ब्रांच रह रहा है, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग का। तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग में अगर आपको एडमिशन लेना और आप जनरल कैटेगरी से हैं तो आपका मिनिमम सिक्सटी परसेंटाइल होना चाहिए। देखिए यहाँ पर मिनिमम है सिक्सटी परसेंटाइल, ऐसा नहीं है कि सिक्सटी परसेंटाइल सबका आएगा तो हो ही जाएगा, मिनिमम कैसे सिक्सटी परसेंटाइल, ठीक है। अगर ओबीसी आप है तो फिफ्टी परसेंटाइल। हालांकि ऐसा है कि इस बार थोड़ा कट ऑफ गिरेगा भी क्योंकि एक और सीएससी का ब्रांच ऐड हो रहा है, सिक्सटी सीट और बढ़ रहा है, बट ज़्यादा नहीं गिरेगा, पाँच से दस परसेंटाइल ही इधर उधर हो सकता है, ठीक है। अगर एससी कैटेगरी का बात करें तो आपको सीएससी में एडमिशन लेने के लिए थर्टी फाइव परसेंटाइल होना चाहिए। अगर एसटी का बात करें तो आपको सीएससी में एडमिशन के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंटाइल मिनिमम होना चाहिए, ठीक। अगर सिविल इंजीनियरिंग के कट ऑफ का बात करें तो अगर आप जनरल है और आपको सिविल इंजीनियरिंग चाहिए तो आपका मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंटाइल होना चाहिए, ठीक है। अगर आप ओबीसी है और आपको सिविल इंजीनियरिंग चाहिए तो मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंटाइल आपका होना ही चाहिए। और अगर आप एससी कैटेगरी के हैं और आपको जेईई मेन के थ्रू सिविल इंजीनियरिंग चाहिए तो आपका थर्टी परसेंटाइल होना चाहिए। और अगर आप एसटी कैटेगरी के हैं और आपको सिविल इंजीनियरिंग चाहिए तो आपका ट्वेंटी परसेंटाइल मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का बात करें तो जनरल के लिए मिनिमम है थर्टी फाइव परसेंटाइल। देखिए यहाँ पर क्या होता है ना कि सीट काफ़ी ज़्यादा है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, यहाँ पर थोड़ा कट ऑफ और भी नीचे डाउन चला जाता है, आपका thirty percentile twenty five percentile भी मिल आ रहा है। और अगर आप जनरल हो तो आपको हो सकता है कि सेकंड राउंड में या फिर मॉपअप राउंड में आपको ये कॉलेज आराम से मिल जाए इस ब्रांच के साथ, ठीक है। तो इसका एक प्लस पॉइंट रहता है कि इलेक्ट्रिकल में बहुत ज़्यादा सीट है तो कट ऑफ थोड़ा कम जाता है, ठीक है। बट फिर भी एक रेफरेंस के थ्रू बात करें तो अगर आप ओबीसी हैं तो आपको मिनिमम यहाँ पर ट्वेंटी फाइव परसेंटाइल लाना पड़ेगा इलेक्ट्रिकल में एडमिशन के लिए। अगर आप एससी कैटेगरी के हैं तो ट्वेंटी परसेंटाइल, अगर आप एसटी कैटेगरी के हैं तो फिफ्टीन परसेंटाइल आपको लाना पड़ेगा इस कॉलेज में इलेक्ट्रिकल ब्रांच में एडमिशन कराने के लिए। अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करें और आप जनरल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको अप्रॉक्स ट्वेंटी परसेंटाइल लाना पड़ेगा इस कॉलेज में मैकेनिकल में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है। और ओबीसी का बात करें तो फिफ्टीन परसेंटाइल, अगर एससी का बात करें तो टेन परसेंटाइल और एसटी का बात करें तो फाइव परसेंटाइल में आपका इस कॉलेज में मैकेनिकल इंजीनियरिंग में एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। और रोबोटिक्स इंजीनियरिंग का बात करें तो इसमें आपको जनरल के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंटाइल लाना पड़ेगा एडमिशन कराने के लिए, ओबीसी का बात करें तो ट्वेंटी परसेंटाइल, एससी का बात करें तो फिफ्टीन परसेंटाइल और एसटी का बात करें तो टेन परसेंटाइल लाना पड़ेगा इस कॉलेज के रोबोटिक्स इंजीनियरिंग में एडमिशन लेने के लिए। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो रोबोटिक्स एंड ऑटोमेशन इंजीनियरिंग है बिहार में सिर्फ एक ही कॉलेज के थ्रू कराया जाता है, वो है आपका Government engineering College Arwal, यानी कि सिर्फ यहीं पे आपको मिलेगा, ठीक है। अगर इस कॉलेज का फ़ी स्ट्रक्चर का बात करें कि अगर आप यहाँ से पढ़ते हैं, यहाँ से डिग्री लेते हैं तो आपको टोटल कितना पैसा यहाँ पर देना पड़ेगा, तो अगर फ़ी स्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस होते हैं जो कि टायर टू या फिर टायर थ्री में आते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा बेटर ये कॉलेज है, क्योंकि यहाँ पर इनपुट आपको बहुत कम देना पड़ेगा, फ़ी यहाँ का बहुत कम है और आउटकम लगभग दोनों का सेम ही रहता है। प्राइवेट कॉलेजेस जो अच्छे अच्छे माने जाते हैं उनके जैसा ही इसका आउटकम रहता है। ये बात और प्लस पॉइंट है कि यहाँ का जो आपका डिग्री मिलेगा वो गवर्नमेंट के थ्रू मिलेगा, तो ये एक और प्लस पॉइंट है, ठीक है। तो अगर आप जनरल या फिर ओबीसी है और उनका फीस स्ट्रक्चर का बात करें तो यहाँ पर एडमिशन के लिए आपको सबसे पहले देना पड़ेगा छब्बीस सौ तीस रुपया, जो कि आपका एडमिशन फ़ी है, ठीक है। और ट्यूशन फ़ी पर सेमेस्टर का बात करें, देखिए एक सेमेस्टर में छः मंथ होते हैं, ठीक है। और ट्यूशन फ़ी पर सेमेस्टर का बात करें तो आपको देना पड़ेगा कितना, एक सौ बीस रुपया, यानी कि पर मंथ बीस रुपया आपका ट्यूशन फ़ी का लगता है, ठीक है। अगर एग्ज़ाम फ़ी का बात करें जनरल और ओबीसी के लिए तो आपको सैंतीस सौ रुपये देना पड़ेगा यहाँ पर एग्ज़ाम फ़ी। एग्ज़ाम फ़ी थोड़ा हमको ज़्यादा लगता है बट उतना ज़्यादा नहीं है, सही है। तो अगर हॉस्टल फ़ी का बात करें तो आपको पर मंथ यहाँ पर एक हज़ार देना पड़ेगा और अगर मेस फ़ी का बात करते हैं तो आपको पर मंथ तैंतीस सौ देना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा फ़ी लगता है हॉस्टल का और मेस का ही। अगर आप हॉस्टल और मेस में नहीं रह रहे हैं तो आपका बीटेक जैसे कि नॉर्मल ग्रेजुएशन जैसा ही पास आउट होगा। नॉर्मल ग्रेजुएशन जैसे कि बीएससी वगैरह जैसा, बीएससी में जितना खर्चा आता है उतना ही खर्चा यहाँ पर भी आता है, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे कि उधर भी एडमिशन कराने में तीन हज़ार या फिर ढाई हज़ार ऐसा लगता ही है। तो यहाँ का भी एडमिशन भी छब्बीस सौ तीस रुपया ही है।
यहाँ पर आपका मेन जो एक्सपेंस है वो आपका आता है मेस का और हॉस्टल का। अगर आप मेस और हॉस्टल नहीं लेते हैं और आप लोकल हैं तो आपका तो फिर बल्ले बल्ले भाई बहुत सारा पैसा बचने वाला है। तो ये आपका जनरल और ओबीसी के लिए फ़ी स्ट्रक्चर हो गया। अगर फ़ी स्ट्रक्चर का बात करें एससी और एसटी के लिए तो आपका एडमिशन फ़ी है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, यानी कि पच्चीस सौ रुपया में आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो रहा होगा। अगर ट्यूशन फ़ी का बात करें तो वही सेम है, पर सेमेस्टर एक सौ बीस रुपया, यानी कि पर मंथ बीस रुपया आपको ट्यूशन फ़ी देना है, ठीक है। और एग्ज़ाम फ़ी का बात करें तो यहाँ पर एस सी एस टी के लिए एग्ज़ाम फ़ी ओनली सात सौ रुपये लगता है। जनरल और ओबीसी में सैंतीस सौ लगता था, यहाँ पर अगर एस सी एस टी का बात करें तो एग्ज़ाम फ़ी ओनली सात सौ रुपया ही है, ठीक है। और हॉस्टल फ़ी का बात करें तो वही सेम एक हज़ार, और मेस फ़ी का बात करें तो तैंतीस सौ आपको लगेगा। हालांकि अभी बात चल रहा है कि हॉस्टल फ़ी और मेस फ़ी को कम किया जाएगा, बट अभी कम नहीं हुआ है, अभी प्रेजेंट कंडीशन में इतना ही चल रहा है, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे कॉलेज के प्लेसमेंट्स के बारे में। कॉलेज का प्लेसमेंट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। आप लोग भी इसी के लिए ही इतना देर के होंगे कि क्या ये कॉलेज प्लेसमेंट देता है या फिर बस डिग्री कंप्लीट करा करके पैसा ले करके बोलता है भाई चले जाओ घर पर। देखिए ऐसा नहीं है, कॉलेज बहुत ही न्यू कॉलेज है, 2019 में ही बना है। इसका अभी फर्स्ट बैच पास आउट भी नहीं हुआ है, जैसे कि अभी उनका सेशन चल ही रहा है तभी यहाँ से प्लेसमेंट होना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कि हाईटेक से इन बच्चों का प्लेसमेंट हो चुका है और भी प्लेसमेंट हो रहे हैं, अभी प्रेजेंट कंडीशन में भी प्लेसमेंट बहुत सारे हो रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको प्लेसमेंट इस कॉलेज से हो रहे हैं। अभी ये एक और बात है कि आपका जो पैकेज उतना हाई नहीं जा रहा है क्योंकि न्यू न्यू कॉलेज है और पहला पहला बार प्लेसमेंट्स हो रहे हैं। और पहले तो सी एस सी ब्रांच भी नहीं था, ये C S C branch last year से ही ऐड हुआ है। जो भी सीनियर है वो या तो सिविल इंजीनियरिंग के या फिर मैकेनिकल के हैं या फिर इलेक्ट्रिकल के हैं, इन्हीं तीन ब्रांच में से हैं। तो इन लोगों का प्लेसमेंट जा रहा है। तो अभी हाईटेक में हाईटेक कंपनी से प्लेसमेंट हुआ है, एच सी एल कंपनी से प्लेसमेंट हुआ है और अल्ट्राटेक से भी प्लेसमेंट हुआ है। अगर मैक्सिमम पैकेज का अभी तक का बात करें तो अप्रॉक्स शायद चार से पाँच लाख के आसपास गया है और हो सकता है ये आगे फ्यूचर में चल करके बढ़ भी जाए क्योंकि बहुत सारे लोगों का प्लेसमेंट अभी चल रहा है और बहुत सारे का होना अभी बाकी भी है, ठीक है। तो हो सकता है कि प्लेसमेंट का पैकेज जो है वो बढ़ जाए, ठीक है। तो ये हमारा Government engineering College Arwal का प्रॉपर रिव्यू रहा है। इससे हम आशा करते हैं कि आपके अंदर जितना भी इस कॉलेज के रिगार्डिंग डाउट्स वगैरह होंगे सारे चीज़ क्लियर हो, हो रहे होंगे कि कैसे इस कॉलेज में एडमिशन लेना है, इस कॉलेज का प्लेसमेंट क्या है, इस कॉलेज में कौन से कौन से सीट प्रेजेंट हैं, कितना फ़ी आपको देना पड़ेगा, सारा चीज़ कवर आपका हो रहा होगा, ठीक है। तो ऐसे ही रिव्यूज़ पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़ें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, तब तक के लिए ओके बाय, thanks.